Indianyoutuberanshu में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो। देखिए, होली का त्यौहार है, सबको हैप्पी होली। लेकिन होली का जो रंग होता है, जल्दी से आप देखिए सब लोग होली खेलते हैं और इसको कैसे छुटाया जाए बाद में बड़ी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि इस तरीके के रंग आते हैं जो छूट छुटाने से भी नहीं छूटते हैं। तो कुछ ऐसे होली की टिप्स देने वाली हूँ जिनसे आप अपने जो होली के कलर है ना, अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा लग गया है या पूरे शरीर पर ऐसे रंग लग गया है कि आप वो निकल नहीं रहा है, तो आप उसको आसानी से हटा सकते हो। तो चलिए कुछ ऐसी होम रेमेडीज़ बता रही हूँ जिससे आप अपने कलर को रिमूव कर सकते हो। तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए बढ़ते हैं जानकारी की तरफ। होली के दिन लोग एक दूसरे को जमकर रंग लगाते हैं, लेकिन होली बीतने के बाद रंग छुड़ाने की टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि कोई कोई रंग इतना पक्का हो जाता है, पक्का रंग होता है कि वो छुटता ही नहीं है। पाँच छः दिन दस दिन लग जाते हैं, तो उसको कैसे छुटाएं, ठीक है। तो स्किन से रंग छुड़ाने में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, हम सभी लोग जानते हैं। होली के बाद अगर आप खुद को रंग छुड़ाने की मशक्क़त से बचाना चाहते हैं तो कुछ टिप्स बता रही हूँ जिन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपके कोई ऐसा रंग लग गया है जो छुट नहीं रहा है तो वो आराम से छुट जाएगा। करना क्या है, आपको दही लेनी है और नींबू लेना है। होली का रंग जल्दी से निकालने के लिए स्किन ड्राई नहीं होनी चाहिए। इसमें नमी बरकरार रखने के लिए एक कटोरी में दो चम्मच आप दही ले लो, ठीक है। दही ले ली आपने और उसमें आप नींबू डाल लो चार से पाँच बूंद, और नींबू का ही छिलका लेकर के बस आपको उस जगह पर लगाना है। दस से पंद्रह मिनट तक रगड़ना है अच्छे से। इससे क्या होगा, उसके बाद आप पानी से वॉश कर लो। दही और नींबू एंटीऑक्सीडेंट हो, होते हैं, इसमें गुण होते हैं एंटीऑक्सीडेंट जो रंग को लाइट करने में मदद करता है और आपका कलर जो है वो छुट जाएगा। सेकंड है, आप घर में चावल का आटा, दही का इस्तेमाल कर सकते हो। चावल का आटा नेचुरल स्क्रबर माना जाता है। ऐसे में चावल का आटा आप डेड स्किन के लिए भी, डेड स्किन साफ़ करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। चावल को आप दरदरा पीसकर उसमें आप शहद मिला लें। इसके बाद इसे उबटन की तरह अपने शरीर पर मलकर मल करके आपको इसका रंग छुड़ा लेना है। रंग खेलने के बाद नहाते वक्त इस इसमें दही से त्वचा को आप साफ़ कर सकते हैं। चावल का आटा प्लस दही को मिक्स करके आप नहाने के वक्त आप इसको लगा लो। आपकी स्किन पर जितना भी रंग चढ़ गया है ना वो साफ़ हो जाएगा, स्किन में ड्राइनेस भी नहीं आएगी, दही से आपकी स्किन भी अच्छी हो जाएगी। बेसन, देखिए बेसन बहुत एक अच्छा है जो आपके स्किन में निखार लाएगा। एलोवेरा जेल भी इस काम करना है इसके साथ में आपको देखिए बेसन ले लेना है और एलोवेरा जेल लेना है।
दोनों को ही करना क्या है, होली के त्यौहार पर रंग खेलने से पहले ही दूध, हल्दी, बेसन को मिलाकर उबटन तैयार करके रख देते हैं लोग। नहाते समय एक बार पानी में और साबुन से रंग उतारने के बाद इस उबटन को पूरे शरीर पर लगाकर स्क्रब ज़रूर करें। इसके अलावा एलोवेरा जेल को हर स्किन प्रॉब्लम में रामबाण इलाज माना जाता है। तो करना क्या है आपको, ऐसे में आपको रंग छुड़ाने के लिए नहाते समय एलोवेरा जेल रंग लगी हुई स्किन पर लगाकर हल्के से आपको रगड़ना चाहिए। इससे ना फिर उसके बाद गन गुनगुने पानी से आप वॉश कर देंगे ना तो आपका जितना भी रंग लगा हुआ है ना, या बालों की जड़ों में जितना भी केमिकल रंगों के कारण होने वाली खुजली, जलन, इन सभी चीज़ों में आपको राहत मिल जाएगी और रंग भी आपका हल्का हो जाएगा जितना भी रंग लग गया है। बेसन और गुलाब जल का मास्क आपको लगाना है। बेसन में गुलाब जल और दूध मिलाकर एक मास्क तैयार करना है आपको, उसे स्किन पर लगाना है। पाँच मिनट के बाद आप हल्के साबुन से चेहरा धो लें, इससे आपके चेहरे का रंग उतर जाएगा। अगर आपकी त्वचा पर ज़्यादा गहरा रंग लग गया है तो दो चम्मच जिंक ऑक्साइड और दो चम्मच अरंडी का तेल आप लेप लगाकर इसको लगा लो, चेहरे पर लगा लो। अब क्या होगा, स्पंज से हल्के हाथों से रगड़कर चेहरा आपको धो लेना है। बीस पच्चीस मिनट बाद साबुन लगाकर चेहरा धो लें, आपकी त्वचा पर जितना भी रंग है ना वो उतर जाएगा। टिप्स कुछ काम की हैं, जैसे मैं बता रही हूँ आपको। होली खेलने के बाद नहाने से पहले बेसन में दूध या दही, जैतून का तेल, गुलाब जल मिलाकर पेस्ट बना लें। इसको आप अपनी स्किन पे लगा लें। पाँच से दस मिनट बाद चेहरे तथा स्किन को हल्के हाथों से आपको धोना है। इससे क्या होगा, कलर उतर जाएगा। चेहरे और स्किन का कलर उतारने के लिए भिगोए हुए जो आमचूर का पाउडर है ना, उसको आप लगा लो, इससे भी कलर निकल जाता है। परंतु चूर्ण को पाँच मिनट से ज़्यादा ना लगाएं, अन्यथा त्वचा रूखी हो सकती है। तो थोड़ा सा आप ध्यान दें, वरना आपको खुजली और एलर्जी भी हो सकती है। नहाने के पहले ग्लिसरीन और गुलाब जल को एक साथ मिलाकर चेहरे पे लगाना है आपको। कुछ देर बाद हल्के निवाए पानी से चेहरा को आपको धोना है, जिससे क्या होगा, आपका जितना भी कलर लगा है ना वो निकल जाएगा। नहाने के पहले ग्लिसरीन और गुलाब जल को एक साथ मिलाकर चेहरे पे लगा लो। कुछ देर बाद हल्के निवाए पानी से चेहरा धोने से कलर उतर जाता है। होली खेलने के बाद तथा बाद में एक हफ्ते या कुल पंद्रह दिन तक चेहरे पर फेशियल या ब्लीच आपको नहीं करवानी चाहिए अगर आप रंग खेले हो या होली खेले हो। इससे ना चेहरे को रंगों से होने वाला नुकसान नहीं होता और चेहरा हर तरह से सुरक्षित रहता।
नारियल तेल वॉशरूम में साथ लेकर जाएं और शावर के तुरंत बाद स्किन पोंछ कर पूरी बॉडी पर लगा लें। ऐसा इसलिए क्योंकि नहाने के बाद हमारी स्किन काफ़ी सॉफ्ट होती है, ऐसे में इसे मॉइस्चराइज़ करने का अधिक लाभ मिलता है, त्वचा को अच्छी तरह पोषण मिल पाता है। तो थोड़ा सा ध्यान दें और अधिक से अधिक आपको पानी पीना है। वैसे तो हमेशा ही आठ से दस गिलास पानी पीने की सलाह दी जाती है, लेकिन होली के बाद आपको अपने वाटर इनटेक को बढ़ा देना चाहिए। आपको हमेशा ध्यान देना चाहिए कि रंगों में ऐसे रसायन होते हैं जो त्वचा से नमी से हाइड्रेट रखता है, परंतु महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके लिए आप पर्याप्त मात्रा में पानी पीना स्टार्ट कर दीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Take care.